हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का स्वागत है quick tricks by Sahil sir, a satisfactory solution of math. आज जो मैं डिस्कस करने वाला हूं, शानदार ये सेशन आप लोगों के लिए होने वाला है। यहां मैं जो टॉपिक है ये Decimal fraction है, जिसे मैं आज डिस्कस करूंगा, दशमलव एवं भिन्न। ये टॉपिक सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए इक्वली इंपॉर्टेंट है। आपसे मैं यही कहूंगा कि आप वीडियो को शेयर कर दें अपने दोस्तों तक, प्यारे भाइयों और बहनों तक, सभी तक आपको ये शेयर करना है। सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको कंटिन्यूअस मेरी वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल सके। चलिएगा शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। आइए साथ के साथ अगर आप मेरे साथ मेरे कंप्लीट कोर्स से मैथ पढ़ना चाहते हैं, जहां मैं लाइव मैथ पढ़ाता हूं, टेस्ट सीरीज मैं आपको देता हूं, आप पूरा टेस्ट सीरीज लगाते हैं, मैथ के साथ साथ आप जीके, इंग्लिश, रीजनिंग भी उसी के साथ में मिलेंगी आपको सारे सभी टीचर्स की। तो आपको अनअकैडमी पर मेरे कोर्सेज के साथ जुड़ना होगा, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाला है। आपके लिए खास मौका है मेरे साथ जुड़ने का। अगर आप कंप्लीट मैथ पढ़ना चाहते हैं, वो खास मौका क्या है, 25 से लेकर 28 तक आपको जो डिस्काउंट मिलता था ना साहिल 10 कोड लगाकर, वो अब डबल हो गया है। यानी कि मान लीजिए आपको कोई चीज 100 रुपए में मिल रही थी तो वो 50 रुपए में मिलेगी। यानी कि एक तरीके से 100 रुपए डिस्काउंट के बाद मिल रहा था, तो अब आपको डबल डिस्काउंट मिलने वाला है। यानी कि अब जो 10% था वो 20% हो गया है। इस मौके का फायदा उठाइए और सभी स्टूडेंट्स कोर्स ले लें फटाफट से साहिल 10 लगाकर। डिस्क्रिप्शन में नीचे लिंक है, आप डायरेक्टली मेरे कोर्स के साथ जुड़ सकते हैं। आगे मैं अगर बात करना चाहूं, मेरा ये टेलीग्राम चैनल है, हर सेशन की पीडीएफ, हर क्लास की अपडेट आपको इसी Telegram channel math by Sahil sir पर मिलेगी। इसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आइएगा शुरुआत करते हैं आज के इस खूबसूरत से टॉपिक की। नाम है decimal and fraction. Decimal and fraction, कृपया करके ध्यान देना, सब लोग अच्छे से पढ़ाई करना। देखिए मैं आपसे बात करना चाहता हूं, डेसिमल को हम बोलते हैं दशमलव और fraction को बोलते हैं अपन भिन्न। तभी इस चैप्टर का नाम बना दशमलव भिन्न। ऐसा नहीं है, Decimal fraction अपने आप में एक चैप्टर है, अपने आप में ही एक चैप्टर है। अच्छा सर जी बिल्कुल, यानी कि सर ये कहां से आया? ये fraction से आया। तो सबसे जरूरी चीज अभी जो समझना है वो समझना है भिन्न को। अगर आपने भिन्न को समझ लिया तो ये Decimal fraction भी आ जाएगा। भिन्न क्या है? क्या है भिन्न? भिन्न एक वो हिस्सा है जैसे जिसको P by Q की टर्म में आप रिप्रेजेंट कर सको और जहां पर आपका Q जीरो ना हो, वही भिन्न है। इसमें जो उसका ऊपर वाला हिस्सा होता है इसको हम बोलते हैं उस भिन्न का अंश। अंश को इंग्लिश में बोला जाता है न्यूमरेटर।
और ये होता है हर, हर को बोला जाता है डिनोमिनेटर, ठीक है। और इसी पर बार-बार आपके जो प्रश्न हैं बनते हैं, छोटी-छोटी चीजों को पता चल, पता चलती रहेंगी तो आपको मजा आता रहेगा। अब जब वैज्ञानिक मतलब जो भी गणित बना रहे थे उन्होंने देखा कि यार fraction बता दिया। अब fraction जब उनके सामने आई तो यार उनके दिमाग में टेंशन, बोले कैसे एक बटे दो, आपने कहा कि ये भी fraction है, कोई दिक्कत नहीं है, सही बात है कि नहीं। आपसे बोला, आपसे बोला पॉइंट सेवन के ऊपर बार, बोले यार ये भी एक तरीके से fraction है क्योंकि इसको सात बटे नौ हम कहते हैं, ठीक है। आपसे बोला पांच बटे चार, आपसे बोला एक सही तीन बटे चार, यार ये सभी fraction कहलाती हैं। अब उनके दिमाग में चक्कर पड़ गया, बोले यार ये क्या चक्कर है, ये भी fraction, ये भी fraction, ये भी fraction, ये भी fraction, कंफ्यूज हो गए वो। कंफ्यूज होने के बाद जब पता है अभी तक जितनी भी चीजें क्लासिफाइड होती आई हैं, वर्गीकृत होती आई हैं, इसलिए होती आई हैं कंफ्यूजन को दूर करने के लिए, ठीक है, चलेगा। तो कंफ्यूजन को दूर करने के लिए इसलिए आपका ये वर्गीकरण बनता है और आपका वर्गीकरण इस तरह से चलता है कि आपने भिन्न को तीन भागों में बांट दिया। तीन भागों में कैसे? पहला भाग सिंपल fraction यानी कि साधारण भिन्न, जो भिन्न साधारण है उसको साधारण कहा गया, ठीक है। दूसरा पार्ट ये है वो चीज जो आपका चैप्टर है, decimal fraction, दशमलव भिन्न, जिसके बारे में हम चर्चा करेंगे, दशमलव भिन्न। और तीसरा होता है कंटिन्यूड fraction. कंटिन्यूड fraction का मतलब आपने वो भिन्न भी देखी होगी, सतत भिन्न, जिसको लंगड़ा भिन्न भी बोलते हैं अपन। जैसे कि सर समझे नहीं हम, जैसे कि आपने उस तरह की भिन्न भी तो देखी होगी, एक प्लस एक बटे एक प्लस एक बटे एक प्लस एक बटे दो, इस तरह की, तो ये वाली भी तो भिन्न ही कहलाती है। तो जब वैज्ञानिकों के सामने या फिर जो मैथ बनाने वाले थे उनके सामने इस तरह की समस्या आती गई तो उन्होंने कहा कि भाई साहब, हाँ, उन्होंने कहा कि भाई इसको सेग्रीगेट कर दो, ज्यादा बेटर है, क्योंकि जब आप सेग्रीगेट कर दोगे ना तो आपको ज्यादा आसानी से क्लियर हो जाएगा कि साधारण भिन्न में किसको रखना है, दशमलव भिन्न में किसको रखना है और कंटिन्यूड भिन्न में किसको रखना है। ये बात समझ में आ गई क्या सब लोगों को? बोले सर बिल्कुल आ गई है। अब चलते हैं आगे, अगला कंसेप्ट आप समझिएगा। मैं जो पहला टॉपिक डिस्कस कर रहा हूं वो कर रहा हूं मैं सिंपल fraction, सिंपल fraction से क्या होता है सर? सिंपल fraction को मतलब बोलते हैं साधारण भिन्न। जैसे कि अब अगर मान लो कोई भिन्न मैंने एग्जांपल ले लिया, दो बटे सात है, तीन बटे पांच है, चार, चार बटे तीन है, ये आपकी क्या कहला गई? साधारण भिन्न कहला दी, जहां पर पी बाई क्यू अच्छे से लिखा हुआ है, कोई किसी को दिक्कत ही नहीं है। बोले यार ये तो बढ़िया रहा, ये हिसाब किताब उनको समझ में आने लगा। फिर आगे आगे इसमें भी कानून आने लगे, इसमें भी आपको सेग्रीगेशन करना पड़ा। क्यों? क्योंकि सर फिर वही वाली बात आ रही थी कि ये तीन, दो बटे सात, तीन बटे पांच, चार बटे तीन, चक्कर क्या है सर ये? तो यहां पर भी आपका और भिन्न बनने लगी, और भिन्न बनने लगी, यानी कि एक होती है प्रॉपर भिन्न, प्रॉपर fraction, इसको बोलते हैं उचित, उचित भिन्न। सर अब ये क्या चक्कर हो गया? तो बोले कि यही लड़ाई हो गई कि कुछ fraction अपने आप को प्रॉपर बोलने लग गई। प्रॉपर बोलने का मतलब जैसे कि दो बटे तीन, एक बटे दो, तीन बटे सात, इन्होंने कहा कि हम प्रॉपर fraction है। तो आप इनसे पूछा गया कि भाई डेफिनेशन क्या है तुम्हारी, जो तुम अपने आप को उचित भिन्न कह रहे हो। तो सबसे जरूरी चीज, अगर किसी भी भिन्न का सही प्रारूप देखा जाए, सुनना अभी बात यहां से चलती है फिर, हाँ, किसी भी भिन्न का सही प्रारूप देखा जाए या यूं कहूं किसी भी भिन्न का उचित मान देखा जाए तो वह P अपॉन Q में जब देखा जाता है तो आपका जो P होता है वो Q से कम होगा, यानी कि जो आपका अंश है अगर हर से कम है, अगर अंश हर से कम है तो P बटे Q का मान एक से छोटा होता है, तो जो भिन्न कहलाती है वह प्रॉपर भिन्न कहलाती है। लिख लो, जब P बटे Q का मान एक से छोटा होगा उसी को ही आप उचित भिन्न कहेंगे। ये बात याद रखना। अच्छी बात है सर। इसी प्रकार फिर दूसरी एक परिभाषा बन गई, इम्प्रॉपर fraction. इम्प्रॉपर fraction यानी कि सर ये क्या चीज थी फिर, ये अनुचित थी। अब अगर उचित की परिभाषा आपने बता दी तो अनुचित भिन्न क्या कहलाएगी बता सकते हो क्या? यानी कि गुरुजी अनुचित भिन्न वो भिन्न कहलाई जहां P और Q का मान एक से ज्यादा है, जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर चार बटे तीन, सात बटे पांच, आठ बटे तीन, ये सारी क्या है आपकी अनुचित भिन्न है। है तो P बाई क्यू में ही, है तो P बाई क्यू में ही, लेकिन आपको पता चल गया होगा कि क्या मतलब है इसका।
समझ में आ रही है बात? है तो पी बाई क्यू की फॉर्म में, लेकिन ये क्यों इंप्रॉपर है आपको ये पता चल गया है, क्योंकि आपका जो पी बटे क्यू है उसका मान एक से ज्यादा है। आपको पता चल गया होगा कि पी बटे क्यू का मान एक से ज्यादा होगा तो यह जो भिन्न कहलाएंगी इंप्रॉपर भिन्न कहलाएंगी। बोले बहुत अच्छी बात है सर, ये तो गजब हो गया। बिल्कुल हो गया भाई, आगे चलते हैं। तो आपको यहां तक सब संतुष्ट थे, यहां तक सब ऐसे थे यार कि ठीक है यार मेरे को भी आ रहा है, आपको भी आ रहा है, आप भी पहचान गए, मैं भी पहचान गया। फिर एक दिमाग खराब करने वाली चीज आ गई, बोले सर क्या वो आ गई, जैसे कि सात बटे तीन को किस, किसी ने ऐसे लिख दिया एक सही चार बटे तीन। अब ये क्या चक्कर है भाई साहब, ये क्या है एक सही चार बटे तीन? तो एक सही चार बटे तीन अगर लिख दिया गया तो फिर दिमाग में वही टेंशन, बोले यार इस एक सही चार बटे तीन को अब क्या करें। तो अगली जो भिन्न कहलाई, अगली जो भिन्न कहलाई ये कहलाई मिक्स fraction. कौन सी? मिश्रित भिन्न। इसको क्या बोला गया? मिश्रित भिन्न बोला गया। मिश्रित भिन्न क्या कहता है? मिश्रित भिन्न कहता है कि भाई हम दो मान रखेंगे, जैसे कि एक और चार बटे तीन, यानी कि मिश्रित भिन्न हमेशा एक पूर्णांक को रखेगी और एक, इसको तो और भी सही कर सकते हैं, चार बटे तीन क्यों लिख रहे हो उसको, इसको लिखो तो आप दो बटे तीन लिखो, क्यों? क्योंकि ये एक रहेगी प्रॉपर fraction, उचित भिन्न। आई बात समझ में? तो आपने क्या किया, इस तरह से इनको लिख दिया कि भाई पूर्णांक तो पूर्णांक, पूर्णांक तो पूर्णांक, लेकिन दो बटे तीन आपका क्या कहलाएगा, एक उचित भिन्न भी साथ में आ जाता है। ठीक है, चलिएगा आइए, ठीक है, चलिए अब मैं आगे बात करता हूं। आगे मैं अगर चर्चा करूं आपसे कि इतनी fraction अगर आप सीखते जा रहे थे तो कोई दिक्कत ही नहीं आई उनको। ठीक है, अब आगे की हम चर्चा करते हैं कि किसी भी भिन्न का, जैसे कि ए है, अगर इसको जीरो से भाग कर दें तो क्या होता है, अनंत होता है। और जीरो में अगर ए का भाग कर दें तो ये क्या होता है, जीरो होता है। नोट कर लो ये बात। साधारण भिन्न के कुछ नियम हैं जिनके बारे में ध्यान रखना जरूरी है कि ये कभी भी कभी भी किसी भी भिन्न का न्यूमरेटर जीरो नहीं होगा, सॉरी डिनोमिनेटर, यानी कि जो हर है वह कभी भी जीरो नहीं होगा किसी का भी, ये ध्यान रखना। किसी भी भिन्न का कभी भी है ना डिनोमिनेटर जीरो नहीं होगा, अगर हो गया तो वो कभी भिन्न ही नहीं कहलाएगी, वो इनडिफाइंड हो जाएगी, यानी कि कोई लॉजिक नहीं रहेगा उसका, अनिर्धार्य रूप हो जाएगा गणित के क्षेत्र में बात करी जाए तो। अंडरस्टैंड यहां तक किसी को कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? चलिए अब इसी तरह की बातें आगे चलती रही, बातें चलती रही तो चलती रही। एक भिन्न और आती है, इक्विवेलेंट fraction. इक्विवेलेंट fraction को बोलते हैं अपन समतुल्यांक भिन्न। सर ये क्या चीज है, समझने की कोशिश करना। समतुल्यांक भिन्न का मतलब है, एग्जाम्पल के तौर पर एक बटे दो है तो क्या मैं इसको दो बटे चार लिख सकता हूं क्या? क्या मैं इसको तीन बटे छह लिख सकता हूं क्या? क्या मैं इसको चार बटे आठ लिख सकता हूं क्या? यस। ऐसी भिन्ने जो एक ही अनुपात बनाए उन्हीं को हम समतुल्यांक भिन्न कहते हैं। एक ही अनुपात, जैसे कि एक बटे दो, दो बटे चार, तीन बटे छह, चार बटे आठ, छह बटे बारह, पांच बटे दस, इस तरह से। ठीक है, तो उसी को हम क्या बोलते हैं, समतुल्यांक भिन्न बोलते हैं। ठीक है, ये चीज क्लियर है, ये लिख लो आप, नोट कर लो फटाफट से, फिर आगे चलने वाले हैं अपन। हम्म, चलिए, हाँ बहुत अच्छी बात है, दोनों तरफ आप बराबर कर सकते हैं उनको। आइए अब, अब एक क्वेश्चन इस पे बनता है। क्वेश्चन क्या बनता है, समतुल्यांक भिन्न निकालिए, समतुल्यांक भिन्न ज्ञात कीजिए पंद्रह बटे पैंतीस का, पंद्रह बटे पैंतीस का समतुल्यांक भिन्न निकालें, पंद्रह बटे पैंतीस का समतुल्य समतुल्यांक भिन्न निकालें जिसका हर सात हो। बताइए, जिसका हर सात होना चाहिए, जिसका हर सात हो, क्या आंसर होगा बताओ। इसी प्रकार अगला क्वेश्चन, दो बटे नौ का समतुल्यांक भिन्न निकालें दो बटे सात का समतुल्यांक, दो बटे नौ का समतुल्यांक भिन्न निकालें जिसका हर तिरसठ हो। बताइए, दोनों का जवाब दीजिए, क्या होगा? ये वो चीजें हैं जो आज तक आपने पढ़ी नहीं है, पेपर में आती हैं, एक दूसरे की शक्ल देखते हो, बिल्कुल बेसिक चीज है, बताओ। लेकिन आ जावे तो बच्चे की सिट्टी पिट्टी गुम है, बच्चा क्या बच्चे का काका ना कर पाए। चलिए तो सर क्या करूं मैं, मैंने अभी बताया ना कि समतुल्यांक भिन्न क्या होता है, पंद्रह बटे पैंतीस का वो अनुपात जो x बटे सात के बराबर हो। भाई अनुपात ही तो बराबर होगा इनका, बोलिए भाई साहब, समझ पा रहे हैं मेरे देश की धड़कन? आइए सर, तो मतलब मामला सेट हो गया, सात पंजे पैंतीस, एक्स बराबर आ गया तीन। तो आपको क्या करना है, समतुल्यांक भिन्न क्या हो जाएगी, भिन्न पूछी गई है तो तीन बटे सात, क्योंकि सात तो नीचे आएगा ही आएगा। इसी प्रकार इसको पकड़ लीजिए, दो बटे नौ करके बताओ, चलो आप करके बताओ कुछ तो, अरे कुछ तो करके बता दो। चलिए तो क्या कह देंगे सर अपन, सर आपने ही समझाया अभी, दो बटे नौ एक ऐसा तिरसठ डिनोमिनेटर हो, एक्स निकाल लो जिससे कि मामला सेट नजर आए, यानी कि सर एक्स बराबर आ रहा है चौदह, यानी कि आपकी जो भिन्न हो जाएगी वो क्या हो जाएगी, चौदह बटे तिरसठ। ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं पेपर में, डिब्बा गोल हो जाता है बच्चे का, है मजा आ रहा है नहीं आ रहा? आएगा भाई। मैंने कहा ना कि जब भी आप मेरी क्लास में आओगे आप ये लेकर आओगे कि Decimal fraction तो आता है, फिर जब क्लास में आओगे तो पता चलेगा कि यार क्या कुछ नया सीखने को मिल जाता है। वाह, राइमिंग हो गई। चलिए समझ में आ रही है बात। चलिए अगला चीज देखिए, अब अगली चीज, ये सारे कंसेप्ट हैं जिन पर पेपर में प्रश्न बनते हैं। एक ये चीज पूछी जाती है आपसे, simplest form of a fraction, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, भिन्नों का सरलतम रूप लिखिए।
चलिए सर, भिन्नों का सरलतम रूप लिखिए। चलिए अब इस पे क्वेश्चन कैसे बनेगा, जैसे कि परीक्षा में पेपर आया, क्वेश्चन आया, एग्जाम्पल के तौर पर मैंने आपसे क्वेश्चन दिया कि बताओ छत्तीस बटे चौवन का ये भिन्न है, इसका सिंपलेस्ट फॉर्म बताओ। ये आता है भाई साहब? हाँ, क्या होगा बताओ। अगला एग्जाम्पल, मतलब कुल मिलाकर लोएस्ट लेना है आपको। छत्तीस बटे चौबीस का बताओ सिंपलेस्ट फॉर्म क्या होगा। बिल्कुल fraction में कन्वर्ट करना है, साधारण में। पंद्रह बटे पिचहत्तर का बताओ। कुछ भी नहीं है, बस एग्जाम्पल्स हैं, आपको पता होना चाहिए एस एफ क्या होगा। चलिए सर निकालो फटाफट, फिर आगे चलते हैं। चलिए तो गुरुजी क्या कहें आपसे, मैंने कहा कुछ मत कहो। अठारह दूनी छत्तीस, अठारह तिया चौवन, बारह तिया छत्तीस, बारह दूनी चौबीस। इसको ये कौन सी fraction है, प्रॉपर है या इम्प्रॉपर है? सर ये इम्प्रॉपर है, प्रॉपर में बदलो, एक सही एक बटे दो, पंद्रह पांच पिचहत्तर, एक बटे पांच। इसको हमने क्या कहा, सरलतम रूप कहा। ठीक है, अगला टॉपिक डाल लीजिए, अगला टॉपिक डालिए प्लीज। अगला टॉपिक होता है लाइक fraction और अनलाइक fraction. सर नहीं समझे बात को, मत समझो, अभी समझा देता हूं। लाइक को बोलते हैं सजातीय और इसको बोलते हैं विजातीय। ठीक है, सजातीय और विजातीय। ठीक है, हाँ, जैसे कि एक एग्जांपल देता हूं, दो बटे पांच, तीन बटे पांच, पांच बटे सात, ये पहला है, ये दूसरा है, ये तीसरा है। ऑप्शन नंबर ए, पहला एवं दूसरा लाइक fraction है, सजातीय भिन्न है। ऑप्शन नंबर बी, दूसरा एवं तीसरा अनलाइक fraction है। इन दोनों में से सही कौन सा है और गलत कौन सा है, आपको ट्रू फॉल्स बताना है। ए का ट्रू फॉल्स बताइए, बी का ट्रू फॉल्स बताइए। चलिए जल्दी बताएं। तो गुरुजी ये भी ट्रू है और ये भी ट्रू है, यानी कि सर कहानी क्या बन गई? कहानी ये बन गई जिस भिन्न के हर समान होते हैं वह सजातीय भिन्न कहलाता है, और जिसके हर समान नहीं होते वह विजातीय कहलाता है। बोथ ट्रू है। कारण आपको बता दिया मैंने कि क्यों ये अलग-अलग हैं, लाइक और अनलाइक में क्या फर्क है। अंडरस्टैंड? चलिए सर ये भी समझ में आ ही गया हमारे। आइए अगला कंसेप्ट देखिएगा। अगला कंसेप्ट क्या कहता है? कंसेप्ट ये कहता है कि मान लीजिए आपके पास लाइक fraction है, सजातीय भिन्न है, तो इनको जोड़ना और घटाना ज्यादा आसान है, जैसे कि और कंपेयर करना। तो अभी हम क्या सीखेंगे? ऐड करना यानी कि जोड़ना, घटाना और तुलना करना, कंपेयर, जोड़ना घटाना, सब्ट्रैक्शन। ठीक है सर, इसका मतलब बता दो एक बार। मतलब इसका सिंपल सा है, जैसे कि मैंने आपको दे दिया दो बटे पांच और तीन बटे पांच को जोड़ने की बात बोल दी आपसे। मैंने आपसे बोल दिया पांच बटे सात में से तीन बटे सात घटाने की बात बोली आपसे। मैंने तीन बटे नौ, सॉरी तीन बटे तेरह और चार बटे तेरह को कंपेयर करने की बात बोली सर। तो सर लाइक fraction इम्प्रॉपर भी हो सकता है। लाइक फ्रैक-, लाइक fraction इम्प्रॉपर कैसे होगा? इम्प्रॉपर तो fraction मिक्स fraction में कन्वर्ट हो जाएगा ना अपने आप ही, एक से ज्यादा। जो भी हम कंपैरिजन करेंगे वो हम करेंगे प्रॉपर फ्रैक्शंस में। तो लाइक fraction से तुरंत पता पहचान हो जाती है। देखो कैसे सर, जब डिनोमिनेटर सेम होता है, हर समान होता है ना, तो जोड़ना है तो अंश को जोड़ो, तो पांच बटे पांच, सही बात है क्या? अगर हर समान है तो घटाना है तो अंश को घटाओ, है ना मजेदार। कंपेयर करना है तो ये बराबर है तो अंश को कंपेयर करो, तो ये आसान हो जाता है काफी, ठीक है। आसान कैसे हो गया? जब आपकी हर समान है तो आप तुरंत कर सकते हो कोई भी काम करना हो। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर आपसे पूछे कोई नौ बटे तेरह, दस बटे तेरह, ग्यारह बटे तेरह, बारह बटे तेरह। अब यहां यार ये कोई पूछ ले आपसे कि ये बताओ इनका आरोही क्रम में क्या होगा। अभी मैं आरोही क्रम भी बताऊंगा। आरोही, आरोही आपने आशिकी टू पिक्चर देखी है? उसमें लड़की का नाम आरोही था ना? हाँ, वो शुरुआत में कैसी थी? छोटी सिंगर थी, धीरे धीरे वो तरक्की करती गई और बड़ी होती गई, इसी को ही आरोही बोलते हैं। आरोही मतलब बढ़ते हुए क्रम में, असेंडिंग ऑर्डर। तो अब मैंने आपको कहा कि ये सारी की सारी क्या मैं कह सकता हूं कि लाइक fraction है? हाँ बताया ना आपने। एक बच, एक बच्चा बोल रहा है सर थोड़ा हाई लेवल पढ़ाओ। भाई सब हाई लेवल होगा, लेकिन जो बेस पे जो हाई लेवल खड़ा है, समझ रहे हो मेरे भाई, जिस बेस पे हाई लेवल खड़ा हुआ है उस बेस को मजबूत कर रहा हूं, है ना। हाँ, क्योंकि जब हाई लेवल अगर आएगा ना तो ये लो लेवल से ही उठता है, वो भी हाई लेवल, पहले हाई लेवल थोड़ी बना था। तो आप प्लीज दिमाग लगाइए, जो मैं चीज पढ़ा रहा हूं वो शायद आपको कोई पढ़ाए और क्वेश्चन इनसे बन जाएंगे आपके पेपर में, और आप उस दिन याद करोगे यार ये इतनी मामूली चीज आ गई यार। तो इसलिए ध्यान दीजिए, मैं बस पढ़ा रहा हूं आपको। तो सर आपने बताया कि ये लाइक fraction है, लाइक fraction में तो जो बड़ा जो छोटा वो सबसे छोटा, यानी कि पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा, इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, चारों की तुलना कर सकते हैं इजीली। मैं यहां पर ज्यादा आपका टाइम नहीं ले रहा हूं, मैं बस ये बता रहा हूं कि इसका क्या काम है, ठीक है ना। हाँ चलिए, तो आप इनको तुलना भी कर सकते हैं, आप इनको जोड़ भी सकते हैं, आप इनको घटा भी सकते हैं, ठीक है जी बिल्कुल। अगर मैं बात करूं अनलाइक fraction की, अनलाइक fraction विजातीय भिन्न, ठीक है, आइए, तो इसका मतलब अनलाइक fraction है ना, मैं कहता हूं अगर मैं तीन बटे सात और पांच बटे नौ की तुलना कराना चाहूं कि इनमें से ये बड़ा है या ये बड़ा है, क्या तरीका है मेरे पास?
तो कैसे कराओगे सर, अब तो मामला खराब हो गया। तो हमारे पास बहुत सारे तरीके होते हैं, किसी भी अनलाइक Fraction को हम लाइक Fraction बना तो सकते हैं, तभी तो एलसीएम लिया जाता है। आप समझ रहे हो बात को? मतलब आप आज के बाद ये कोई तुमसे पूछे और ये बेस जुड़ा हुआ है, जब मैं चीजें देखता हूं ना तो मेरे को लगता है यार ये चीज बच्चे को नहीं पता रहती है कि क्यों एलसीएम की चक्कर क्या है, एलसीएम का एलसीएम क्यों लेते हैं अपन। ये तिरसठ ले लिया, ये तिरसठ दिखावा है, सात का भाग देंगे नौ बार, नौ तिया सत्ताईस, यानी कि कुल मिलाकर आपने क्या किया है, इसको लिख दिया सत्ताईस बटे तिरसठ और इसको लिख दिया पैंतीस बटे तिरसठ। क्यों सही कह रहा हूं नहीं कह रहा ये बता दो। यानी कि यहां पर आपने नौ का गुणा कर दिया और यहां पर आपने सात का गुणा कर दिया और उसी को ही आप एलसीएम बोल देते हो। यानी कि कभी भी जिंदगी में अनलाइक Fraction को आप डायरेक्टली सॉल्व ही नहीं कर सकते हो, इसीलिए एलसीएम लिया जाता है। और एलसीएम मजाक नहीं है। एलसीएम ने क्या किया, इस भिन्न को लाइक बनाया और लाइक बना दिया, तुरंत कंपैरिजन हो गया, this one is greater than. तो अब आपको आज समझ में आ गया होगा कि एलसीएम का यूज क्या है। एलसीएम का यूज ये है कि किसी भी भिन्न को जो कि अनलाइक होती है उसे लाइक बनाता है, यानी कि डिनोमिनेटर हर को समान करता है। ये बात है भाई, इसके पीछे की ये गणित है। बहुत बढ़िया सर, कोई और तरीका? हाँ, फिर जब आप पढ़ते गए पढ़ते गए तो आपको एक नए तरीके से इजाद किया गया कि आप क्रॉस मेथड भी लगा सकते हैं, यानी कि नौ को इससे गुणा किया, इसको इससे गुणा किया। तो सर क्रॉस मेथड से क्या, क्रॉस मेथड क्यों आया? तो आज आपको यह भी पता लगेगा, आज आपकी ये भी आंखें खुलेंगी कि वज्र गुणन विधि, वज्र गुणन विधि भी तो यही है। वज्र गुणन विधि का मतलब क्या है कि भी दो भिन्नों में एलसीएम निकालना। अरे क्या बात कर रहे हो सर, आओ दिखाता हूं। नौ तिया सत्ताईस, यही तो आ रहा है भाई। इसका हर इससे गुणा होगा, इसका हर इससे गुणा होगा, पैंतीस, यही तो आ रहा है। और कंपेयर, और आपको पता है कि जब आप एलसीएम ही ले लिए तो नीचे वाले से तो कंपेयर करो ही मत, क्योंकि वो तो बराबर हो गए तिरसठ, मामला सेट, ये सत्ताईस ये पैंतीस, तो ये वाला बड़ा। इसको कहते हैं नॉलेज लेना, कि जो चीज आप सीख रहे हो या आती भी होगी, लेकिन जानना कि क्यों होता है ऐसा, जवाब आपके सामने है।
कि क्रॉस मेथड भी कोई ऐसा नहीं है नवाब मेथड हो कि यार क्रॉस मेथड है, सब एक ही बेल के तोमड़े हैं, एलसीएम से ही होगा मामला। समझ में आ रही है बात? हाँ ये बात है बस, ठीक है ना। चलिए आइए, अभी तो मतलब बहुत मजा आने वाला है आपको, चीजें मैं पूरी सिखाऊंगा। अब कंपैरिजन वाली बात कर लेते हैं, चलो आपसे थोड़ी सी आ ही गए तो यहां तक आ जाओ। अगर मान लो किसी भी दो भिन्नों को जोड़ना पड़ जाए, तीन बटे सात और दो बटे पांच, जोड़ेंगे कैसे? जोड़ने का तरीका ध्यान से देख लो सर। पहले तो वज्र गुणा करते हैं, पांच तिया पंद्रह, सात दूनी चौदह, तो पंद्रह बीच में प्लस है, प्लस चौदह और सात पंजे पैंतीस, तो ये कितना आ गया उनतीस बटे पैंतीस। अगला देखिए, किसी भी भिन्न को अगर आपको जोड़ना घटाना है, मैंने मैंने लिख दिया सात बटे ग्यारह माइनस पांच बटे नौ। आप बताइए बीच में माइनस है, चलो हल करके बताओ, हल करके बताओ भाई, आराम से बताओ, कोई टेंशन मत लो, आराम से बताओ। तो गुरुजी बात ऐसी है कि नौ सात तिरसठ और ग्यारह पंजे पचपन, तिरसठ में से पचपन घटा दो और ग्यारह नाम निन्यानवे, नीचे निन्यानवे ले लो, यानी कि सर ये आ गया आठ बटे निन्यानवे। अगला एग्जाम्पल दे रहा हूं, तीन बटे सात प्लस एक बटे दो प्लस दो बटे पांच। चलो हल करके बताओ, पहले इन दोनों को करो, फिर इससे जो आए उसको इसके साथ करो सॉल्व। जैसे कि गुरुजी, जैसे कि देखो तीन दूनी छह, सात एकम सात, सात और छह तेरह, सात दूनी चौदह। आई बात समझ में? अब लेकिन रुकना नहीं है, दो बटे पांच को ले लो। अब तेरह पंजे पैंसठ, चौदह दूनी अट्ठाईस, पैंसठ प्लस अट्ठाईस और चौदह पंजे सत्तर, तो कितना आ गया? ये आ गया गुरुजी पैंसठ और पांच सत्तर, सत्तर और बीस पिचानवे, सत्तर और बीस नब्बे, नब्बे और तीन तिरानवे। अब ये कौन सी fraction बन गई? इम्प्रॉपर। इसको इसको प्रॉपर में बदलो, इसको बदलो मिक्स fraction में बदलो, तो आप बोलोगे सर सत्तर एकम सत्तर, सत्तर एकम सत्तर तेईस, तो ये हो गई आपकी मिक्स fraction. उसको भी ढंग से लिखना आना चाहिए। अगला करिए एग्जाम्पल, तीन बटे चार माइनस एक बटे दो प्लस का एक बटे तीन माइनस का एक बटे पांच। चलिए हल करके बताओ, चलो सॉल्व करके बताओ, फिर एक एक करके आगे चलेंगे, फिर आज कंपैरिजन भी सीखेंगे थोड़ा बहुत, हाँ पूरा चीज करेंगे अपन।
देखो सर क्या करूं, आप आपस में करा सकते हो, तीन दूनी छह, चार एकम चार, छह में से चार गया तो दो और चार दूनी आठ, ठीक है, प्लस लगा दो, पांच एकम पांच, तीन एकम तीन, तो पांच में से तीन गया तो दो, पांच तिया पंद्रह। अब इनको आपस में भिड़ा दो, इसको हालांकि हल करके लिख सकते हो एक बटे चार, तो चार दूनी आठ, पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह और आठ तेईस और पंद्रह चौके साठ। मजा आ रहा है भाई, तेईस बटे साठ। दिनेश कह रहा है हमसे कि सर फास्ट पढ़ाओ, हेलो सर फास्ट पढ़ाओ। दिनेश हर तरह का बच्चा है भाई, है ना, एंजॉय करिए आप, सेशन पढ़िए, एंजॉय करिए, है ना, वो मुझे मेरे तरीके से पढ़ाने दीजिए आप, है ना। आइए अगला एग्जाम्पल मैं ले लेता हूं आपके लिए, अगला एग्जाम्पल मैं लेता हूं, उसका जवाब देना प्लीज, ध्यान देना। मैं अब मिक्स fraction को जोड़ रहा हूं, तीन सही एक बटे पांच प्लस दो सही दो बटे पांच। अब मुझे बताओ ये क्या होगा, इनको जोड़ने का सही तरीका क्या है? सर लाइक fraction हमेशा प्रॉपर fraction ही होगा या इम्प्रॉपर कोई भी हो सकता है। लाइक fraction का डिनोमिनेटर सेम होना चाहिए, बस वो हो जाएगा अपने आप ही, ठीक है ना। जब डिनोमिनेटर सेम हो गया तो वो अपने आप ही लाइक बन जाएगा। तो सर क्या करें, बड़े लोग बड़े लोग, देखो कभी भी कोई, ये कौन सी भिन्न है पहले तो ये बताओ, इस भिन्न का नाम क्या है, इस भिन्न का नाम क्या है? सर ये जो भिन्न है ना ये मिक्स fraction है, ये जो भिन्न है ना ये मिक्स fraction है, ठीक है गुरुजी, ये है मिक्स fraction. मिक्स fraction दो भागों में विभाजित होती है, वो कौन कौन से दो भाग होते हैं बताओ। मिक्स fraction दो भागों में विभाजित होती है, वह दो भाग कौन कौन से होते हैं बताओ। तो सर मिक्स fraction दो भागों में विभाजित होती है, वो दो भाग होते हैं, बड़े लोगों को बड़े लोगों की तरफ, एक तो पूर्णांक वाला भाग और एक प्रॉपर भिन्न वाला भाग। याद रखना, एक पूर्णांक वाला भाग और एक उचित भिन्न वाला भाग। कहां लिखाया? यहां लिखाया। कहां लिखाया भाई? यहां लिखाया कि कभी भी मिक्स fraction आ जाए तो दो भागों में बढ़ता है, पूर्णांक वाला भाग और उचित भिन्न वाला भाग। ये एक एक जो चीज मैं बता रहा हूं ना, हर चीज पर प्रश्न बन रहा है पेपर में, ये मैं लिख के दे रहा हूं आपको। हाँ फिर मैं बता रहा हूं, पेपर पेपर फोड़ना है ना तो ये बारीकियों को समझो, ठीक है गुरु। प्लस क्या इसको लिख सकता हूं दो सही दो बटे पांच? हाँ अब देखिए जरा, बड़े लोगों को बड़े लोगों के साथ जोड़ दो, यानी कि पूर्णांक को पूर्णांक के साथ जोड़ दिया, और एक बटे पांच और दो बटे पांच तीन बटे पांच, यानी कि कुल मिलाकर ये आ जाएगा, बीच में प्लस गायब हो जाएगा और ये हो जाएगा फाइव थ्री बाई फाइव।
यहां बीच में होता प्लस हमेशा है, हमेशा होता है, ये ध्यान रखना। अगला करिए, चलिए अभी मजा आएगा, एक एक चीज सीखोगे ना तब अच्छा लगेगा। <coughs> सीढ़ी पर ऐसे ही चढ़ा जाता है, कोई ऊपर से नहीं टपकता, यहां पर यहां से ही चढ़ा जाता है, तो यहीं से चल रहे हैं आप, ठीक है। हाँ, और मेरी चीज यही है कि जैसा एग्जाम होता है उसी क्वालिटी का मैं कंटेंट देता हूं, उसी बेसिक से, तो वही मैं दे रहा हूं, है ना, ध्यान रखना। अब मैं अगला क्वेश्चन आपके सामने देता हूं, चौदह सही एक बटे दो प्लस दो सही एक बटे तीन माइनस एक सही एक बटे चार, बताइए क्या होगा। आइए बड़े लोगों को बड़े लोगों के साथ जोड़ दो, चौदह और दो सोलह में से एक गया तो पंद्रह, और भिन्नों को भिन्नों के साथ ले लो, यानी कि दो एक बटे तीन, एक, एक बटे दो, एक बटे तीन, एक बटे चार। तो यहां मैंने ले लिया एलसीएम बारह, तो देखो दो छिग्गी बारह, तीन चौके बारह, चार तिया बारह, तो पंद्रह प्लस दस में से तीन गया तो सात बटे बारह, प्लस खा जाता है क्योंकि उसके अंदर ही रहता है, पंद्रह प्लस सात बटे बारह, इस तरह से आ रहा है भाई सबका, बहुत अच्छी बात है। अगला एग्जाम्पल ले लीजिए, जैसे कि मैंने एक चीज लिख दी आपके लिए, पांच माइनस तीन सही एक बटे दो, इसका मतलब क्या है। अगला एग्जाम्पल लिख दिया मैंने, चौदह माइनस पांच सही तेरह बटे उन्नीस, इसका मतलब क्या है, कोई बताएगा आप में से? बताओ। तो सर अभी आपने सिखाया बड़े लोगों को बड़े लोग, लेकिन एक चीज याद रखना दोस्तों, ये बच्चा गलती करता है कि आपको ये अंदर पता होना चाहिए कि ये थ्री प्लस एक बटे दो है, तो जब बाहर कभी भी कोष्टक के बाहर माइनस खटखटाएगा तो अंदर भी चिन्ह परिवर्तित हो जाएगा। दोबारा बोलता हूं, अगर कोष्टक के बाहर माइनस खटखटाएगा तो अंदर वाला चिन्ह भी परिवर्तित हो जाएगा। यानी कि पांच में से बड़े लोग दो तो गए, लेकिन माइनस का एक बटे दो रहेगा, उत्तर तीन बटे दो आएगा और इसको भी ढंग से लिखना पड़ेगा, एक सही एक बटे दो। ये आप आंसर देकर आएंगे पेपर में। आई बात समझ में? इसी प्रकार तरीका देखना, चौदह में से पांच जाएगा तो नौ तो आ जाएगा, लेकिन माइनस कितना होगा, तेरह बटे उन्नीस। सही बोल रहा हूं ना? तो अब आपकी समस्या का हल आने वाला है। बोले सर क्या? कि सर नौ से मैं गुणा नहीं करना चाहता, तो क्या मैं इस नौ को लिख सकता हूं क्या आठ प्लस एक? बोलिए भाई साहब, बोलिए महाशय। हाँ आप ही से पूछ रहा हूं, क्या आप इसको ये लिख सकते हो क्या नौ को? हाँ तो अब इसको तो उन्नीस एकम उन्नीस में से तेरह गए तो आठ सही छह बटे उन्नीस लिख सकते हो। अरे गजब, क्लियर? अच्छा सर इसका मतलब है क्या कुछ? यस, मैंने आपको क्वेश्चन दे दिया नौ हजार नौ सौ निन्यानवे माइनस छह बटे सात प्लस नौ सौ निन्यानवे प्लस छह बटे सात। आंसर बताओ क्या होगा? वो तो कट ही गया वैसे भी। ऐसा करता हूं नौ सौ निन्यानवे छोड़ देता हूं बस। तो गुरुजी बात यह है कि आप अब बताओ क्या सात से गुणा कर लोगे क्या? नहीं, मैं तरीका देखता हूं, nine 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 eight plus one लिख सकता हूं क्या? हाँ हाँ ये करो सर आप। तो ये चीज तो आपकी क्या हो जाएगी एक बटे छह, एक बटे सात। तो यहां आप नौ सौ निन्यानवे को जोड़ दो, नौ और आठ सत्रह, नौ और नौ अठारह और एक उन्नीस, नौ और नौ अठारह और एक उन्नीस, नौ और एक दस, तो आंसर कितना आएगा? ये आएगा आंसर। तो इतना खतरनाक क्वेश्चन का भी जवाब आप दे सकते हो, क्योंकि आपको जो ऑप्शन है उसमें ये मिलेगा। ऐसे क्वेश्चन आते हैं पेपर में। चलिए अगला एग्जाम्पल, तेरह हजार नौ सौ अट्ठानवे माइनस तेरह बटे सत्रह, बोलिए।
तो गुरुजी आप ये दिमाग लगा सकते हो कि तेरह जीरो नौ नौ सात लिख दिया, लिख दिया नहीं लिख दिया? हाँ लिख दिया, और इसको लिख दिया एक माइनस तेरह बटे सत्रह, तो इसका मतलब आंसर कितना हो जाएगा, तेरह जीरो नौ नौ सात चार बटे सत्रह। यही पेपर में आते हैं, तो बिल्कुल भी परेशान मत होना, एक एक चीज आपकी क्लियर होनी चाहिए। अंडरस्टैंड माय डियर? अगला एग्जाम्पल, एक हजार नौ सौ सत्यासी माइनस तेरह बटे ग्यारह, जवाब दीजिए, जवाब दीजिए आप। मैं हर चीज कराऊँगा, चिंता मत करो। अभी तो ये आज शुरुआत थी कि आपने fraction को समझा है, आप fraction को जाने हैं, आपने fraction की चीजें सीखी हैं। हाँ तो गुरुजी ये क्या हिसाब किताब है? हिसाब किताब ये है उन्नीस सौ छियासी तो लिख दो, लेकिन देखो ढंग से, पहले आप पहले हिसाब करो बराबर। इसको आप लिख सकते हो, पहले इम्प्रॉपर fraction को प्रॉपर fraction में बदला जाता है, तो ये लिखेंगे पहले। सही बात है कि नहीं? ग्यारह और दो तेरह। अब पहले ये बन गया उन्नीस सौ छियासी माइनस का दो बटे ग्यारह। अब फिर वो चीज चलेगी आपकी क्या, उन्नीस सौ पिचासी और नौ बटे ग्यारह। आई बात समझ में? तो जल्दबाजी के चक्कर में गलती मत कर देना, क्योंकि चीजें यही बनने वाली हैं पेपर में आपके पास। ठीक है, ठीक है, अच्छा लग रहा है डियर? ऐसे ही मिलेगा, रेगुलर क्लास चलेगी आपकी यहां पर आठ बजे, आप सब्सक्राइब कर लो, बहुत सारी चीजें आप सीखोगे। अब आ जाइए, अब चीज करते हैं कंपैरिजन पे बात करते हैं। कंपैरिजन ऑफ fraction, भिन्नों की तुलना करना। ये क्या चीज है सर? एग्जाम्पल के तौर पर type number one, type number one ये कहता है कि सात बटे आठ, सात बटे नौ, सात बटे दस, सात बटे ग्यारह। नोट लिख लेना टाइप वन। टाइप वन कहता है यदि अंश, अंश यानी कि न्यूमरेटर समान हो तो भिन्न का हर यानी कि डिनोमिनेटर तय करेगा कि कौन बड़ा है और कौन छोटा। मतलब, मतलब ये है कि अगर आपका न्यूमरेटर इक्वल है तो हमेशा याद रखना जिस भी भिन्न का डिनोमिनेटर बड़ा वह भिन्न छोटा, जिस भी भिन्न का डिनोमिनेटर बड़ा वह भिन्न छोटा, यानी कि कंपैरिजन कराओगे तो जिसके जो नीचे से सबसे ज्यादा हल्का होगा वही सबसे बड़ा भिन्न होगा, यदि आपका अंश सेम है तो। अगला एग्जाम्पल, दूसरा टाइप, अगला टाइप मैं दे रहा हूं सात बटे आठ, नौ बटे आठ, ग्यारह बटे आठ, तेरह बटे आठ। आप मुझे बताइए कौन बड़ा और कौन छोटा? तो आप ये कहेंगे, हाँ आप ये कहेंगे कि सर अगर आप कंपैरिजन करा रहे हो और डिनोमिनेटर सेम है तो आप इतना ध्यान रहे कि कभी भी किसी भी चीज को बड़ा देखते हो ना तो न्यूमरेटर से डिपेंड होता है, फेस टू फेस पता लगता है कि कोई बड़ा या छोटा है। तो आपको देखना होगा कि सर जिसका न्यूमरेटर बड़ा वो सबसे बड़ा और जिसका न्यूमरेटर छोटा वो सबसे छोटा, अगर डिनोमिनेटर आपका क्या हो, समान हो। ठीक है, अच्छी बात है, क्लियर है क्या? हम्म, समझ में आ रही है बात? चलिए, तो अभी मैंने यहाँ तक आपको बताया है। कल अपन कौन-कौन सी चीजें सीखेंगे? कल सबसे पहले आते ही अपन एक डिफरेंस मेथड आता है उससे तुलना करना सीखेंगे। उसके बाद में क्रॉस मेथड आता है उससे तुलना करना सीखेंगे। उसके बाद में अपन स्टार्ट करेंगे decimal fraction, दशमलव भिन्न का अगला पार्ट, अशांत शांत। ठीक है, चलिए, तो क्लास कैसी लगी जल्दी से मुझे बताओ। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें दोस्तों, क्योंकि इसी तरह का कंटेंट मैं आपको देने वाला हूं। मेरे साथ अगर आप कंप्लीट कोर्स करना चाहते हैं, जैसे कि अभी तो ये एक चैप्टर मैं पढ़ाऊँगा आपको, अगर आप मेरे साथ कंप्लीट कोर्स करना चाहते हैं तो मेरे साथ अनअकैडमी पर आज ही जुड़ जाएँ, क्योंकि अनअकैडमी पर जैसे ही आज साहिल टेन कोड लगाकर जुड़ोगे आप तो आपको दस परसेंट का नहीं, आपको डबल डिस्काउंट मिल रहा है। मैंने एक इलाज कर रखा है, नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाली हुई है, आप डायरेक्टली मेरे कोर्सेज से जुड़ सकते हैं जो कि इंडिया के बेस्ट कोर्सेस हैं मैथ के तौर पर। मैं अगर बात करूँ तो मैं हर एक बारीक चीज पढ़ाऊँगा आपको, ये मेरी गारंटी है, चाहे किसी भी तरह से पढ़ाऊं।
आपको मेरा फाउंडेशन बैच मिलेगा। आप अनअकैडमी पर इस वक्त आप UPSC की तैयारी करें, आईआईटी की करें, नीट की करें, किसी की भी तैयारी करें, 40 से 45 से ज्यादा गोल हैं अनअकैडमी लर्निंग ऐप पर। आप घर बैठे किसी की भी तैयारी कर सकते हैं। आपको गेट Subscription पर जाना है और जब आपको 24 महीने का Subscription ले लो, आइकॉनिक लेना, मैं फायदे की बात बता रहा हूं, तो आपको साहिल 10 कोड लगा देना, जिससे कि आपकी जो प्राइस है वो अपने आप कम हो जाएगी। और 25 से लेकर 28 तारीख तक आपका जो ये ऑफर चल रहा है, इस ऑफर का आप फायदा उठाओ और अधिकतम डिस्काउंट लेकर जाओ, मेरा यही मानना है। और लाइव टेस्ट पढ़ो, कल हम तराजू मेथड भी पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए, तो साहिल 10 कोड लगाकर मेरे साथ जुड़िए, आइकॉनिक Subscription लीजिए और बहुत कुछ आपको मिलेगा। आइकॉनिक फीचर्स मेरे कोर्स के साथ अनलिमिटेड एक्सेस, सभी कोर्स मिलने वाले हैं आपको, सभी कोर्सेज का अनलिमिटेड एक्सेस मिलेगा। PDF, practice session, doubt session, raise your hand और गाइडेंस, ये सब कुछ मैं आपको दूंगा मेरे कोर्सेज के साथ में, और अन्य सारी सब्जेक्ट भी। अच्छी बात है यार, ये पढ़ाई करो, साहिल 10 लगाओ और जुड़ जाओ। ये टेलीग्राम है, यहां पर आपको लगातार मेरी क्लासेस की अपडेट मिलती है, मिलती रहेगी। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना यार, है ना, जिन्होंने भी नहीं किया है, क्योंकि ये बहुत काम की चीज है। अच्छा, कल क्या होने वाला है? कल साढ़े चार बजे क्या होने वाला है? कल साढ़े चार बजे हम फैक्टर्स पढ़ने वाले हैं, तैयार रहना। दो क्लास होती है मेरी, एक दोपहर में होती है साढ़े चार या पांच बजे, और एक शाम को, एक रात को आठ बजे होती है, ठीक है। चलिए, तो मजा आ गया होगा। बुक आ रही है, बस बुक बहुत अच्छी बनी है बुक, और वो लॉन्च हो रही है, बस जल्दी बता रहा हूँ, ठीक है। जल्दी लॉन्च करने वाला हूँ, बता दूंगा, दो तीन, चार पांच दिन में हो जाएगी लॉन्च, ठीक है। सर कल स्क्वायर पढ़ाए हैं आज, ये क्यों? कल संडे था ना, संडे को मैं एक ट्रिक देता हूं हर संडे को, और यहाँ ये टॉपिक चल रहा है सभी rajasthanvdo, लेखपाल सबके लिए, ओके। तो take care, all the very best. नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, टेलीग्राम से भी जुड़ जाना और वीडियो को लाइक भी कर देना, शेयर भी कर देना। तो take care, bye bye, love you all.